पाठ अठारह। विराम चिन्ह। पढ़िए और समझिए। विश्राम करो मत काम करो। विश्राम करो मत काम करो। उपरोक्त वाक्यों में एक जैसे शब्दों का प्रयोग हुआ है, किंतु समान शब्दों के प्रयोग के बावजूद भी दोनों वाक्यों के अलग-अलग अर्थ प्रकट हो रहे हैं। पहले वाक्य में काम करने के लिए कहा गया है तथा विश्राम करने के लिए मना किया गया है, जबकि दूसरे वाक्य में विश्राम करने के लिए कहा गया है तथा काम करने के लिए मना किया गया है। इन दोनों वाक्यों के अर्थ में परिवर्तन विराम चिन्ह के प्रयोग के कारण हुआ है। वे चिन्ह जिनका प्रयोग वाक्य में रुकने के लिए तथा उसका अर्थ स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाने वाले विराम चिन्ह। हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाने वाले कुछ विराम चिन्ह इस प्रकार हैं। एक, पूर्ण विराम। दो, अल्प विराम। तीन, अर्ध विराम। चार, प्रश्नवाचक चिन्ह। पाँच, विस्मयादि बोधक चिन्ह। छः, निर्देशक चिन्ह। सात, योजक चिन्ह। आठ, उद्धरण चिन्ह। नौ, लाघव चिन्ह। दस, कोष्टक। एक, पूर्ण विराम। सामान्य कथन वाले वाक्यों के अंत में पूर्ण विराम का प्रयोग किया जाता है, जैसे विवेक अच्छा लड़का है, गंगा भारत की पवित्र नदी है। दो, अल्प विराम। वाक्य में जहां थोड़ी देर के लिए रुकना पड़े वहां अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है, जैसे विशाल, निखिल और रुचि इलाहाबाद जा रहे हैं। तीन, अर्ध विराम। वाक्य में जहां अल्प विराम की अपेक्षा थोड़ा अधिक और पूर्ण विराम से कम रुकना पड़े वहां अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है, जैसे नेहरू जी हमारे बीच नहीं रहे, वे अमर हो गए। रात्रि का समय था, बादल गरज रहे थे, बिजली चमक रही थी और वर्षा हो रही थी। चार, प्रश्नवाचक चिन्ह। प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे क्या आप मेरे साथ घर चलेंगे? क्या तुम उसके साथ नहीं गए? पाँच, विस्मयादि बोधक चिन्ह। विस्मय, घृणा, शोक, हर्ष, भय आदि भावों को व्यक्त करने वाले वाक्यों में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे वाह कैसा सुहावना मौसम है, अरे यह बहती हवा तो मौन है। छह, निर्देशक चिन्ह। वाक्य में किसी कथन से पहले संवादों व वार्तालापों में नाम के बाद या किसी बात का उदाहरण देने के लिए निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे अध्यापक, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? वैशाली ने कहा, मैं घर का काम कर रही हूँ। सात, योजक चिन्ह।
विपरीतार्थक या समानार्थी शब्द युग्मों, संख्यावाची शब्दों, तुलनात्मक शब्दों, सा, सी आदि के साथ योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे हार जीत, दिन रात विपरीतार्थक, हँसी मज़ाक, दुख दर्द समानार्थी, एक चौथाई, दो तिहाई संख्यावाची, तुमसा मूर्ख, चरण कमल तुलनात्मक। आठ उद्धरण चिन्ह। उद्धरण चिन्ह दो प्रकार के होते हैं, क इकहरा उद्धरण चिन्ह, ख दोहरा उद्धरण चिन्ह। क इकहरा उद्धरण चिन्ह। जिन विराम चिन्ह का प्रयोग किसी विशेष व्यक्ति, पुस्तक या लेख के शीर्षक, किसी लेखक अथवा कवि के उपनाम में किया जाता है, उसे इकहरा उद्धरण चिन्ह कहते हैं। जैसे रामचरितमानस तुलसीदास की अमर कृति है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी के महान कवि थे। ख दोहरा उद्धरण चिन्ह। जिस विराम चिन्ह का प्रयोग किसी पुस्तक से कोई वाक्य, अवतरण या किसी व्यक्ति द्वारा कहे गए कथन को ज्यों का त्यों लिखने के लिए किया जाता है, उसे दोहरा उद्धरण चिन्ह कहते हैं। जैसे पिताजी ने कहा, सदा सत्य बोलना चाहिए। गीता का वचन है, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो। नौ लाघव चिन्ह। किसी शब्द को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए लाघव चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे डॉक्टर डॉक्टर शर्मा आज नहीं आएँगे। पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू को बच्चों से बहुत लगाव था। दस कोष्ठक। वाक्य में प्रयुक्त कठिन शब्दों के अर्थ क्रमसूचक अंकों तथा अक्षरों को कोष्ठक में रखा जाता है, जैसे श्री राम की चरण धूलि से अहिल्या गौतम की पत्नी का उद्धार हुआ। यह शिल्पकार मूर्ति बनाने वाला बहुत सुंदर मूर्तियां बनाता है। हमने सीखा वे चिन्ह जिनका प्रयोग वाक्य में रुकने के लिए तथा उसका अर्थ स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। हिंदी भाषा में अनेक प्रकार के विराम चिन्ह होते हैं, जैसे पूर्ण विराम, अल्प विराम, अर्ध विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, निर्देशक चिन्ह, योजक चिन्ह, उद्धरण चिन्ह, लाघव चिन्ह तथा कोष्ठक। वाक्य में जहां अल्प विराम की अपेक्षा थोड़ा अधिक और पूर्ण विराम से कम रुकना पड़े, वहां अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है। विस्मय, घृणा, शोक, हर्ष, भय आदि भावों को व्यक्त करने वाले वाक्यों में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है।